दोस्तों, मैं रितेश कुमार उपाध्याय मेरे YouTube channel Ritesh LIC advisor में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे साथियों, जब कभी आपके सामने सोशल मीडिया का नाम आता है तो आपके मन में कैसी छवि उभरती है। बहुत सारे अभिकर्ताओं का यह मानना होता है कि सोशल मीडिया का मतलब है कि टोटल टाइम पास। बहुत सारे लोगों को मैंने ऐसा कहते हुए सुना हुआ है कि यार जब सोशल मीडिया पर आप बैठ जाओ, कोई फेसबुक कोई व्हाट्सअप अगर लेकर आप बैठ जाओ ना, तो टाइम कैसे बर्बाद हो जाता है इसका पता ही नहीं चलता। लेकिन दोस्तों, यदि मैं आपसे यह कहूँ, खासतौर से कोविड 19 लॉकडाउन की बात, यदि आप मार्केटिंग को अगर आप समझिए तो आज की डेट में यह जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है यह मार्केटिंग को बेहतर बनाने के लिए तमाम तरह की आपको मदद कर सकते हैं। क्या आप हमारी इस बात को मानेंगे? चलिए, यदि आप नहीं मानेंगे तो आप अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को आज की आज खोल कर देखिए, और आप जब सोशल मीडिया को देखिएगा तो आप यह सोच कर देखिएगा कि जो लोग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का उपयोग अपने बिजनेस को बेहतर बनाने के लिए कर रहे हैं वह कर क्या रहे हैं। तमाम तरह की कंपनियां अपने कार्यशैली को बदल डाली हैं। पहले जो लोग अपना कार्य ऑफिसों में जाकर करते थे, आज की डेट में वह लोग वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं। क्या यह कार्य में बदलाव नहीं है? क्या हमने आज से चार साल पांच साल पहले कभी यह सोचा हुआ था कि हम मोबाइल के जरिए किसी सामान का ऑर्डर करेंगे और वह सामान हमको हमारे घर पर मिल जाएगा? लेकिन आज की डेट में हो रहा है या नहीं हो रहा है? आज की डेट में तमाम तरह की ई कॉमर्स जो वेबसाइटें हैं वो अपने कार्य को बहुत ही धड़ल्ले से की जा रही हैं। यदि आप अपने जीवन बीमा व्यवसाय के क्षेत्र में देखिए तो तमाम तरह की जो प्राइवेट कंपनियां हैं उन्होंने अपने ऑनलाइन कार्य शुरू कर दिए हैं। पॉलिसी बाजार का काम पिछले साल भी लॉकडाउन में बहुत बेहतर हुआ था। आज की डेट में भी जब यह लॉकडाउन का पीरियड चल रहा है, आज की डेट में भी पॉलिसी बाजार का काम बहुत बेहतर चल रहा है। और यह ऐसे नहीं चल रहा है, आप किसी भी न्यूज चैनल को उठाकर देख लीजिए, जब भी प्रचार आता है उसमें एक महिला और एक कभी-कभी एक महिला आ जाती हैं और कभी हमारे एक भाई साहब आ जाते हैं और बोलते क्या हैं आपको पता है? क्या आपने टर्म इंश्योरेंस लिया है? क्या आपने हेल्थ इंश्योरेंस कराया है? आप जिम्मेदार नहीं हैं, आप जिम्मेदार बनिए। भाई इसी तरह का लोग बोलते हैं ना। तो देखिए है क्या कि हमको अपने कार्य करने के तरीकों को बदलना पड़ेगा। जब तक हम अपने कार्य करने के तरीके को नहीं बदलेंगे तब तक उसका प्रभाव हमको अपने व्यवसाय में नहीं दिखाई देगा। दोस्तों, ईमेल के जरिए हम अपने LIC के व्यवसाय को बेहतर कैसे बना सकते हैं, इसके लिए बहुत जल्द एक पूरा का पूरा कोर्स मैं लेकर अपने चैनल पर उपस्थित हो रहा हूं। उसकी तैयारी चल रही है और बहुत जल्द वह वीडियो हमारे चैनल पर उपस्थित होना शुरू हो जाएगी। हालांकि जीमेल से संबंधित जानकारी देने के लिए हमारा जो दूसरा यूट्यूब चैनल है IOCE, उस पर वीडियो पोस्ट हो चुकी है, एक दो वीडियो और बाकी है और मुझे लगता है कि अधिक से अधिक छह दिन सात दिन के अंदर वो सारी की सारी वीडियो चैनल पर चली जाएगी। हमारे उस दूसरे यूट्यूब चैनल IOCE के ऊपर जो वीडियो पड़ी हुई है जिसमें कि जीमेल की जानकारी दी जा रही है, उसमें LIC को टारगेट करके कि LIC का व्यवसाय कैसे बेहतर किया जाए, इसको टारगेट करके वह वीडियोस नहीं है। उसमें मूल रूप से यह बताया गया है कि मोबाइल के माध्यम से आप जीमेल का उपयोग कैसे कर सकते हैं, यानी कि यदि आप किसी को मेल भेजना चाहते हैं तो आप कैसे भेज सकते हैं। आप जीमेल में अगर जो आप मेल लिख रहे हैं उसमें अगर फॉर्मेटिंग करना चाहते हैं, कोई इमेज लगाना चाहते हैं, और भी बहुत सारी चीजें हैं, वह जानकारी उस चैनल पर पोस्ट हो चुकी है। तो दोस्तों, जब मैं इस चैनल पर, यानी कि यह जो हमारा मेन चैनल है Ritesh LIC Advisor, जब हम इस पर जो LIC की मार्केटिंग है इसकी जानकारी जब हम डालेंगे तो आपको उस समय जीमेल की जो जानकारी है, मतलब जीमेल की सेटिंग क्या होती है, फॉर्मेटिंग कैसे किया जाता है, यह सारी जानकारी आपके पास होनी चाहिए। तो यदि आप चाहें तो आप हमारे उस यूट्यूब चैनल पर जाकर आप हमारी इस वीडियोस को देखकर यह जानकारी ले सकते हैं। आपकी सुविधा के लिए उन वीडियोस के लिंक और उस चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर पिन कमेंट सेक्शन में मैं आपको शेयर कर दूंगा, आप वहां से आसानी से उन वीडियोस को देख सकते हैं। खैर, आज की इस वीडियो को बनाने के पीछे हमारा जो उद्देश्य रहा है वो ये रहा है कि हम ऐसा क्या करें, खासतौर से सोशल मीडिया को टारगेट करके हम ऐसा क्या करें, कम से कम हम ऐसी रणनीति तो बनाएं, कुछ ऐसा एक तरीका तो निकालें जिससे कि हमारा व्यवसाय आने वाले समय में और बेहतर हो सके। और दोस्तों, इसकी तैयारी हमको कल से नहीं करनी है, इसकी तैयारी हमको आज से अभी से करनी होगी। दोस्तों, निश्चित रूप से यह लॉकडाउन अब धीरे धीरे खुल रहा है, बहुत सारे क्षेत्रों में खुल चुका है, जहां नहीं भी खुला है मुझे लगता है कि आने वाले एक दो हफ्ते में वहां भी स्थिति सामान्य हो जाएगी। अब है क्या, देखिए मैं कुछ चीजें आपको बताने जा रहा हूं और यदि आपको लगता है कि इन चीजों को अपनाने के बाद आपके व्यवसाय में बेहतर बदलाव हो सकते हैं तो आप इन चीजों को जरूर अपनाइएगा। देखिए, होता क्या है कि हम अपने व्यवसाय को बेहतर बनाने के लिए तमाम तरह की सर्विसिंग देते हैं और सर्विसिंग का कार्य सिर्फ ऐसे नहीं, ऐसे लोग भी जो बीमा हमसे नहीं किए हुए हैं, किसी दूसरे एजेंट से बीमा लिए हुए हैं, हम उनकी भी सहायता करते हैं। किसी व्यक्ति के एसबी का पेमेंट होने वाला है, उसको पेमेंट नहीं मिल रहा है, वह आकर हमसे बोलता है, या हम जब फील्ड में जाते हैं संपर्क करने के लिए तो तमाम लोगों की समस्याएं हमारे सामने आती हैं, हम उन समस्याओं का समाधान करते हैं। ठीक इसी तरह से कोई एक ऐसा व्यक्ति है जिसका एड्रेस चेंज कराना है, किसी व्यक्ति को प्रीमियम जमा करने में दिक्कत होती है, वह हमारा सपोर्ट लेता है और हम उसकी प्रीमियम जमा करने के लिए तैयार हो जाते हैं कि ठीक है, हम आपकी प्रीमियम समय से जमा कर देंगे। किसी का पॉलिसी बॉन्ड खो गया है या हो सकता है किसी पार्टी की डेथ हो गई है और उसको डेथ क्लेम मिलने में असुविधा हो रही है, हम उसकी सपोर्ट कर देते हैं। लेकिन दोस्तों, इतना सब कुछ करने के बावजूद आपको मिलता क्या है? एक चीज मैं आपसे कहता हूं, जब आप इस तरह की किसी को सर्विसिंग देते हैं तो निश्चित रूप से वह व्यक्ति संतुष्ट होता है। तो क्या हम उस व्यक्ति से एक लेटर ले सकते हैं? जैसे मान लीजिए हमने किसी व्यक्ति का एसबी का पेमेंट था, उसका पेमेंट उसको नहीं मिल रहा था, हमने उसके एसबी पेमेंट के लिए काम किया और उसको एसबी पेमेंट दिला दिया, क्या हम उससे ऐसा कुछ लेटर ले सकते हैं? ठीक इसी तरह से किसी पार्टी को मैच्योरिटी का भुगतान होने वाला था, उस व्यक्ति ने हमसे संपर्क किया या हम उससे संपर्क करने के लिए जाते हैं, उसको मैच्योरिटी का पेमेंट दिला देते हैं, क्या हम उससे कोई लेटर ले सकते हैं? क्या हम उसके साथ कोई वीडियो शूट कर सकते हैं? कोई एक ऐसा ग्राहक है जिसका डेथ क्लेम का भुगतान नहीं हो रहा है, हमने उसके डेथ क्लेम का भुगतान कराने में हमने उसकी मदद कर दी, क्या हम उसके लिए एक वीडियो शूट कर सकते हैं? दोस्तों, मैं तमाम ऐसे अभिकर्ताओं को जानता हूं जो कि LIC को छोड़कर बैंकिंग सेक्टर में, पोस्ट ऑफिस में और दूसरे तरह के कार्यों में भी वह लोगों की मदद करते हैं। अगर हमने किसी व्यक्ति की हेल्प की और हम किसी से कहते हैं कि हमने जो आपकी हेल्प की हुई है, आप इसके लिए अपने अनुभव आप हमको बता दीजिए, तो आपको क्या महसूस होता है? क्या वह व्यक्ति अपने अनुभव हमारे साथ शेयर करेगा? दोस्तों, एक चीज को आप गौर कीजिएगा, आप टीवी चैनल्स पर देख लीजिए, तमाम तरह की जो प्रमोशनल एडवर्टाइजमेंट जो आते हैं उसमें होता क्या है कि वो जो कंपनी होती है दो चार दस लोगों को ऐसा इकट्ठा करके रखती है जिसको उन्होंने अपनी सर्विस प्रोवाइड की हुई है, जिनको की बेनिफिट हुआ है, और वह सामने टीवी के ऊपर आकर बोलते हैं कि मेरा जो बाल था पहले बहुत ज्यादा सफेद हुआ करता था, जब से मैंने इस प्रोडक्ट को यूज किया हमारा बाल अब हमें कोई दिक्कत नहीं है, हमारे बाल के झड़ने की समस्या थी, हमारे घुटनों में दर्द था। तो इस तरह की तमाम तरह की एडवर्टाइजमेंट चलती है। क्या हम इस चीज का उपयोग कर रहे हैं? और आप सोचिए, जैसे मान लीजिए आपने किसी व्यक्ति को कोई सर्विसिंग दी और वह सर्विसिंग को देने के बाद वह व्यक्ति आपको एक लेटर लिख कर दे देता है, तो फिर आप क्या कीजिएगा? अब क्या यह संभव है कि उस लेटर को लेकर आप जिस भी नए क्लाइंट के पास जाइए और उसको दिखाइए कि सर देखो आपके पड़ोसी वाले को ना मैंने ये सर्विसिंग दी थी और वह जो आपका पड़ोसी है ना वह हमारी इस सर्विसिंग से बहुत ज्यादा खुश है। हम बोल सकते हैं, लेकिन वो कागज दिखाना थोड़ा सा अटपटा लगता है। लेकिन क्या हम उसको स्कैन करके अपने सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं? क्या हमने किसी व्यक्ति को डेथ क्लेम का पेमेंट दिलाया हुआ है, उस पेमेंट को दिलाने के बाद हम उसके अनुभव को हम वीडियो के जरिए रिकॉर्ड कर सकते हैं, उस वीडियो को हम अपने सोशल मीडिया पर लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं। दोस्तों, यकीन मानकर चलिए, शुरुआती दौर में यह चीजें थोड़ी सी अटपटी सी लग सकती हैं, आने वाले समय में इसका बहुत बड़ा लाभ आपको आपके व्यवसाय में दिखाई देगा। यानी कि लोगों को आप अपना वकील बना लीजिए, पब्लिक को आप अपना वकील बना लीजिए। और मैं यह नहीं कह रहा हूं कि जो आपने नहीं किया है आप उसका प्रमाण आपको लेना है, जो आपने किया है, जो आपने लोगों को दिया है, आपके जिस प्रयास के कारण लोगों को उनके कार्यों में सफलताएं मिली हैं, आसानी से उनके कार्य हो गए हैं, वही चीजें तो आपको लेनी है ना। आप इसको करके देखिए और यकीन मानिए, यदि आपने इस चीज को रेगुलर पाँच छह महीने तक अगर आपने किया तो आपको इसके परिणाम धीरे-धीरे ही सही लेकिन दिखाई देने लगेंगे। तो दोस्तों, मैं यह उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में यह जो छोटी सी जानकारी मैंने आपको दी है यह आपके लिए उपयोगी रही होगी। तो यदि आप इसी तरह की जीवन बीमा से संबंधित छोटी बड़ी जानकारियों से अपडेट रहना चाहते हैं तो फिर मैं आपसे यही कहूंगा कि आप हमारे YouTube channel Ritesh LIC advisor को जरूर सब्सक्राइब कर लें। और यदि आपने पहले से हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब दोस्तों, इसी के साथ मैं अपनी इस वीडियो को समाप्त करता हूं। आपने अपना कीमती समय दिया, इसके लिए मैं आपका दिल से आभारी हूं। धन्यवाद। Thank you very much.